लोकसभा चुनाव से ठीक पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राजस्थान दौरे पर थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 से अधिक देशों के प्रतिनिधियों के साथ जैसलमेर के पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में भारत शक्ति अभ्यास के साक्षी बने। जैसलमेर की पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में तीनों सेनाओं के स्वदेशी हथियारों की ताकत का प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसको लेकर PM Modi कार्यक्रम में पहुंचे। इस दौरान पीएम ने विकसित Bharat को लेकर ऐसा कुछ बोला जिसके बाद इसकी चर्चाएं तेज हो गई। पीएम ने कहा, विकसित भारत की कल्पना आत्मनिर्भर भारत के बिना संभव नहीं है। भारत को विकसित होना है तो हमें दूसरों पर अपनी निर्भरता को कम करना होगा। इसलिए आज भारत खाने के तेल से लेकर आधुनिक विमान तक हर क्षेत्र में आत्मनिर्भरता पर बल दे रहा है। उन्होंने कहा, आज हमारा पोखरण एक बार फिर भारत की आत्मनिर्भरता, भारत के आत्मविश्वास और भारत के आत्मगौरव की त्रिवेणी का साक्षी बना है। इसके साथ ही पीएम ने और कुछ क्या बोला, देखें वीडियो।
विकसित भारत की कल्पना आत्मनिर्भर भारत के बिना संभव ही नहीं है। भारत को विकसित होना है तो हमें दूसरों पर अपनी निर्भरता को कम करना ही होगा। और इसलिए आज भारत खाने के तेल से लेकर आधुनिक लड़ाकू विमान तक हर क्षेत्र में आत्मनिर्भरता पर बल दे रहा है। आज का ये आयोजन इसी संकल्प का हिस्सा है। आज मेक इन इंडिया की सफलता हमारे सामने है। हमारी तोपों, टैंकों, लड़ाकू जहाजों, हेलीकॉप्टर, मिसाइल सिस्टम, ये जो गर्जना आप देख रहे हैं, यही तो भारत शक्ति है।
आपको बता दें, भारत लगातार अपनी सैन्य शक्तियां बढ़ा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को तीनों सेनाओं के संयुक्त भारत शक्ति अभ्यास देखने के लिए राजस्थान के पोखरण फायरिंग रेंज पहुंचे थे, जहां तीनों सेनाओं में स्वदेशी रूप से निर्मित रक्षा उपकरणों की शक्ति का प्रदर्शन किया गया। इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें InKhabar.